नमस्कार दोस्तों, मैं Sunil Kumar RP coaching classes में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे संविधान। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों संविधान क्या है। संविधान क्या है? संविधान उन प्रावधानों का संग्रह है जिसके आधार पर किसी देश का शासन चलता है। संविधान क्या है दोस्तों? संविधान उन प्रावधानों का संग्रह है जिसके आधार पर किसी देश का शासन चलता है। जिसके आधार पर किसी देश का शासन चलता है उसी को हम संविधान कहते हैं। अब इसके आगे दोस्तों हम देखेंगे संविधान कितने प्रकार के होते हैं और सबसे पहले कहाँ का संविधान बनकर तैयार हुआ, किस देश ने बनाया। तो सबसे पहले आप देखेंगे दोस्तों संविधान के प्रकार। संविधान के प्रकार में संविधान दो प्रकार का होता है। पहला है अलिखित और दूसरा है लिखित। तो सबसे पहले अब इसके बाद हमें देखना है अलिखित संविधान क्या होता है। अलिखित संविधान में दोस्तों होता है इसकी 90% जो चीजें हैं, 90% चीजें, 90% बातें इन संविधान में नहीं लिखा होता है। संविधान में, अलिखित संविधान में लिखा नहीं होता है, जबकि 10% चीजें संविधान में लिखी होती हैं। ये तो हो गया दोस्तों अलिखित संविधान। अलिखित संविधान क्या होता है? इसमें 10% चीजें लिखी होती हैं और 90% चीजें लिखी होती हैं और 10% नहीं लिखी होती हैं। तो ऐसा संविधान कहाँ का है? ब्रिटेन का। ब्रिटेन का संविधान दोस्तों अलिखित संविधान है, जो कि पूरे विश्व का, विश्व का प्रथम संविधान है। विश्व का प्रथम संविधान दोस्तों ब्रिटेन का है। विश्व का प्रथम संविधान ब्रिटेन का है, लेकिन ब्रिटेन का संविधान लिखित नहीं है, अलिखित है। अब आते हैं, देखते हैं लिखित संविधान क्या होता है। तो लिखित संविधान में होता है क्या? लिखित संविधान में 90% बातें जो होती हैं लिखी होती हैं, लिखी होती हैं और इसी में 10% जो बातें हैं वह लिखित नहीं होती हैं, परंपराओं के आधार पर चलती हैं। यहाँ पर 10% बातें जो होती हैं, 10% जो नियम होते हैं परंपराओं के आधार पर चलते हैं और 90% जो होता है वह किसी पुस्तक, किसी पुस्तक में लिखी होती है, उसे हम लिखित संविधान कहते हैं। जिस पुस्तक में लिखी होती है उसको हम संविधान कहते हैं। और लिखित अलिखित संविधान में 90% चीजें जो होती हैं परंपराओं के आधार पर चलती हैं और 10% बातें जो होती हैं उसमें लिखा जाता है, उसको लिख कर रखा जाता है, यानी लिखी गई बातें होती हैं। तो लिखित संविधान कहाँ कहाँ का है? लिखित संविधान के उदाहरण हैं यूएसए का संविधान और भारत का। यूएसए का संविधान यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका का विश्व का, विश्व का प्रथम लिखित संविधान है। अमेरिका का संविधान विश्व का प्रथम लिखित संविधान है। अमेरिका का संविधान बनकर तैयार हुआ था 4 मार्च सत्रह सौ नवासी को। 4 मार्च सत्रह सौ नवासी का विश्व का प्रथम संविधान बनकर तैयार हुआ था, जिसको बनाने वाला देश था संयुक्त राज्य अमेरिका। अब इसके बाद देखते हैं भारत का संविधान। भारत का भी संविधान दोस्तों लिखित संविधान है। भारत का संविधान लिखित है। यह भारत का यानी भारत का जो संविधान है विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। भारत का संविधान यानी हमारे देश का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हुआ था। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हुआ था। हमारे देश का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हो गया था, लेकिन इस दिन 26 नवंबर को हमारे देश का संविधान पूर्ण रूप से नहीं लागू हुआ था। तो फिर क्या हुआ था? हमारे देश का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को आंशिक रूप से लागू हुआ था। आंशिक रूप से लागू हुआ था। आंशिक रूप से लागू होने का मतलब है दोस्तों, हमारे देश का संविधान, हमारे देश के संविधान में जितने आर्टिकल हैं उनमें से सिर्फ 16 आर्टिकल, मतलब टोटल 16 आर्टिकल ही लागू हुए थे। तीन सौ पंचानवे आर्टिकल में से सिर्फ 16 आर्टिकल ही लागू हुए थे 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो हमारे देश का संविधान कब पूर्ण रूप से लागू हुआ था? तो हमारे देश का संविधान छब्बीस जनवरी, 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का संविधान लागू हुआ था। जिस दिन लागू हुआ था यानी 26 जनवरी को, हम लोग 26 जनवरी 1950 को ही लागू हुआ था, उसी दिन ही हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री, प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इसी दिन इन्होंने राष्ट्रपति के पद की शपथ ली थी। इसीलिए 26 जनवरी को हम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं, गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। तो गणतंत्र दिवस हम 26 जनवरी को क्यों मनाते हैं दोस्तों? क्योंकि इसी दिन हमारे देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद शपथ लिए थे, यानी कि हमारे देश को प्रथम प्रधानमंत्री के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आए और जिस दिन राष्ट्रपति बने उसी दिन को हम, उसी दिन को हम मनाते हैं गणतंत्र दिवस के रूप में। यानी कि अगर कहा जाए गणतंत्र क्या है, गणतंत्र किसे कहते हैं, तो गणतंत्र कहते हैं, गणतंत्र उस देश को कहते हैं जहां का, जहां का राज्य का प्रमुख, यानी जिस देश के, जिस देश के राज्य के प्रमुख का चुनाव होता है उसे हम गणतंत्र कहते हैं। तो भारत में जो प्रधानमंत्री हैं इनका चुनाव होता है, इसलिए भारत को गणतंत्रात्मक देश भी कहते हैं। ये तो हो गया दोस्तों हमारे संविधान के विषय में कुछ चर्चाएं। अब इसके आगे हम दोस्तों देखेंगे हमारे देश में कुछ संस्थाएं हैं। हम अपने देश की कुछ संस्थाओं के विषय में देखेंगे। संस्थाएं कौन-कौन सी हैं और जो संस्थाएं हैं उनको कहते क्या हैं। हमारे देश में तीन प्रकार की संस्थाएं हैं। एक संस्था है, पहली है जिसको कहते हैं संवैधानिक संस्थाएं, संवैधा, संवैधानिक संस्था। दूसरी है असंवैधानिक संस्था, तीसरी है संविधानेतर। देखिए दोस्तों, संवैधानिक संस्था किसे कहते हैं? तो संवैधानिक संवैधानिक संस्था उसे कहते हैं जिसका उल्लेख हमारे संविधान में है, जिसका उल्लेख हमारे संविधान में है उसको संवैधानिक संस्था कहते हैं। जैसे हमारे देश में है चुनाव आयोग। चुनाव आयोग, चुनाव आयोग क्या है? एक संवैधानिक संस्था है। चुनाव आयोग, चुनाव आयोग दोस्तों एक संवैधानिक संस्था है जिसका उल्लेख आर्टिकल 324 में हुआ है। चुनाव आयोग किस आर्टिकल के अंतर्गत आते हैं दोस्तों? 324 के अंतर्गत आते हैं। तो चुनाव आयोग को क्या कहते हैं? संवैधानिक संस्था। अब दूसरी संस्था आती है दोस्तों असंवैधानिक संस्था। असंवैधानिक संस्था किसे कहते हैं? असंवैधानिक संस्था उसे कहते हैं जिसका उल्लेख, जिसका वर्णन हमारे संविधान में नहीं है, लेकिन वो हमारे देश में है और देश में है लेकिन हमारे हितकर, हमारे लिए अच्छे काम नहीं करते हैं, उसको हम असंवैधानिक संस्था कहते हैं। जैसे कि होता है नक्सलवाद, नक्सल, नक्सलवाद दोस्तों हमारे देश में एक संस्था है जो कि असंवैधानिक संस्था है, इसको संविधान ने मान्यता नहीं दिया है। तो यह कौन सी संस्था हो गई दोस्तों? असंवैधानिक। अगला है, अगली संस्था है संविधानेतर। संविधानेतर, संविधानेतर कौन सी संस्था होती है, कैसी संस्था होती है दोस्तों? इसका भी वर्णन हमारे संविधान में नहीं है, लेकिन ये हमारे देश में है और हमारे देश के लिए हितकर हैं। हितकर हैं यानी लाभकारी हैं, हमारे देश के लिए ये हितकर संस्थाएं हैं। जैसे नीति आयोग, नीति आयोग एक, नीति आयोग नहीं, योजना आयोग नहीं, योजना आयोग, जैसे योजना आयोग, नीति आयोग, ये दोस्तों संविधानेतर संस्थाएं हैं जो तो हमारे संविधान में नहीं है, लेकिन ये हमारे देश के लिए हितकर हैं। तो ये हो गया संस्थाएं दोस्तों। संस्थाओं के बाद अब हम कल की क्लास में मिलते हैं। बस, बस आज यहीं तक।